नमस्कार दोस्तों जै माता दे दोस्तों आप शभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस यूटीब चैनल पर दोस्तों केसे हैं आप सभी लोग उम्मिद करता हूँ और ऐसा करता हूँ कि आप शभी लोग बगमान चन देव के किरपासे और माता मंचा आपके लिए प्रारत्रा करूंगा कि आप。 कि आपको जीवन में हमेसा खुस रखे और आपको दिन दूग नी और रात चोगनी तरक्याने को बतना चाहूंगा कि आपके जीवन काल में बहुत बड़े खुसकोपरी दस्तिक safety जो दोस्तों कि मगमान संदेब की रपासे और माता मनचा देवी की रपासे आप सभी के जीवनकाल में आने वाले अगले दोतनों के भीतर एक बहुत इबड़ा एतिहासिक परिवर्तन और एक बहुत बड़ा चमतकार आपके जिंदगी में होने वाली हैं दोस्तों आप सभी को बतने जाओंगा कि इन दोनों की किरबास से आप लोगों के जिवनकाल में इन दोदनों के भीतर आप लोगों को एक बहुत बड़ी काम्याबी मिले बाले हैं दोस्तों जिस काम्याबी को पाने के लिए आप शालों से जो आप मेहनद और प्रिश्रम कर रहे थे दोस्तों आप लोगों को वो काम्याबी आने वाले इन दोनों के भीतर मिले वाले हैं क्योंकि यह समय बुद्ध ने अपना राशी परिवर्तन कर चुका है और मंगल की महादसा चल रही हैं जिस कारण से आपके जिन्दगी में बहुत बड़ा धमका होने जा रहे हैं दोस्तों जानकारे के लिए हम आप शबीः को बताना चाहूंगा कि दोस्तों आपके जिवन काल में आपकी जोबीलों दुस्मन तत्य बने होई थी दोस्तों अब आपके दुस्मनों की हालत और उनकी जिन्दगी अब कुतियों से भी बत्त होने वाली हैं जिए दोस्तों आप लोग बिल्कूल सही सुन रही हैं दोस्तों आपको बता दी दोस्तों कि आने वले इन दोस्तों के भीतर उनको अपने बुरे कर्मों और पापों की किये का सदा मिलने वाले हैं जो दोस्तों आपकी दुस्मन ने अपने जिवनकाल में जिसा उन्होंने पाप किये थे उन्होंने जितना बुरे कर्म किये थे और उन्होंने आपको जितना सताया था दोस्तों अब उनको अपने हरे बुरे कर्मों का फल यासम मिलने वाली हैं और उनके हरे बुरे कर्मों का ह इस आप किताब करने वहली हैं और आपके दोस्मनों की हालत अब कुछ इस तरह से देखने को मिलेंगे दोस्तों जोने देखकर आपके विलकुल ही होसी ऊचैंगी जी दोस्तों आपमें साथ कभी सप्ने में सुचोंगे कि हमारे दूसमनों के साथ कभी कुछ इतनी बड़ी और बुरी घटना भी घट सकती थी लेकिन दोस्तों आप सभी को बतन चाओंगा कि दोस्तों चाहे घड़ा पुन्य का हो या फिर पाप का हो दोस्तों एक नेक दिन दो जरूर ही बढ़ता है और आपके दूसम के भीतर आपके जिन्दगी में आपको वो चीज देखने को मिलेंगे दोस्तों जिस चीज को देखने के लिए आपके आँखे साए सालों से तरस गयती दोस्तों आपको जिस दिन का इलजार था दोस्तों अब आपके लिए वह दिन आ चुका है दोस्तों आप हमेशा मगवा हमारे जिंदगी के हमारे दुस्मनों से अखिर हमें मुक्ति का मिलेंगी अखिर हमारे दुस्मनों के साथ बुरा कब होगा तो आप लोगों को बतना चाहूंगा कि दोस्तों अब आपके वह दिन वह सुब घड़ी आ चुका है तो दोस्तों अब आपके दुस्मनों का बुरा कुछ ऐसे बड़े सफलता हैं आपके हांत यह समय लगेंगी देखकर आपकी बिलकुल ही होज होड़ जाएंगे लेकिन दोस्तों आप लोगों को यह समय कुछ ऐसे बातों का बहुत एक ख्या लखना होगा आप लोगों को यह दू दिन तक कुछ ऐसे साउध्वनियां बरतने की अशुक्ता होंगी जो आपके जिंदगे में मुस्बद लाने के संके दे रहे हैं तो आप लोगों को यह समय कौन से बातों का दिहां रखना है क्या गलतियां करने से बतना है कौन से साउध्वनियां बरतने क्या आप लोगों को क्या लापनवाई करने से बतना होगा हम को आज की इस वड़ों के माध्यम से इन सारे जाम करें बताएंगी और साथ में ये भी बताएंगे कि दोस्तों आने वाले ये दो दिन काश्चे में आपके लिए केसा लेने बारी हैं आप लोगों के जुवनकाल में मगबान संदेव की जरपासे और माता मन्शा देविक की अ होने वाली हैं हम आपको संपून राशिपल एक सो परसें सच और सटी बरिशुवानी करके बताएंगा तो आज की ये वड़ों आप सभी के लिए बहुती खास है और बहुती मेहत्पून है और आपके मेहत्पून गरगोचर की दार पर बने गई है तो आज की इस वड़ों आप बिल्कूल भी भूल से मिस ना करें तो दोस्तों आएए बात करते हैं वड़े की उश्रवात करते हैं दोस्तों उससे पहले मगवान संदेव जी के और माता मंचा देवी के जितने भी सच्ची और प्यारी भगते हैं इस वड़ों कभी कभी अपने दोनों हाथों से एक और मन्सा किरपा बहें रहेए जी हितुँ आप यहां दोस्तों व्यां दोस्तों दोiddश्तों आईए बात करते हैं वड़े की शुरवात करते हैं बगबान स्रीकностью के एक बड़ी हिशेवणा पुल ग्यान के साद जो आप लोगों के लिए बहुती खास ग्यान शाबित होंगी तो आप लोग इस ग्यान को जड़ा कान लगा कर जरूर ही शुनेगा दोस्तों पावानशरे कि इसी कहते हैं कि तुम जीवन में मत सोचु कि तेरा शपना पूरा क्यों नहीं होता है हिम्मत वालों का इरादा कभी भी अधूरा नहीं होता है जिस इंसान के कर्म अच्छी होते हैं उसके जीवन में कभी भी अंधेरा नहीं होता है दोस्तों अगर आप जीवन में अंधेरा नहीं चाहते हैं तो आप लोगों को जीवन में पहले अच्छे कर्म करना होगा कि दोस्ते जीवन में कर्म से बड़ा कुछ भी नहीं है यह दोस्तों तो इस घ्यान को आप लोग हमेशा अपने जीवन का आलमी ध्यान में जरूर रखें दोस्तों अगर भगमान तरह की जिका यह गिन आप लोगों को अच्छा लगा हो तो एक परसले जरू करें और श संपून जानकरी बताएंगे तो आप लोग हमारी साथ अंद तग बने रहें दोस्तों आने वले यह जुलाय महा के अंतिम दो दिन आप लोगों के बहुत ही खास दिन लेकर आ रहे हैं दोस्तों इन दो दिनों के भीतर आपको सुभागी और भागी का शाथ मिलता हो दिखा दे सकते हैं और आप जिस तरकी को पाहना चाहती थे जिसके लिए आप दिन रात मेहनत करते थे दोस्तों आपके उस मेहनत का आप लोगों को या समय के प्राप्ति भी होने वाली हैं और तरकी आपके हां या समय लग सकते हैं और दोस्तों अगर आप कापी लंबे समय से किस यह समय बहुत ही अच्छा मैसूद भी होंगे और आप लोगों को बताना चाहूंगा कि दोस्तों अगर आपका लबी समय से किसी भी योजना में जूडने चाहते थे तो आपको यह समय उस जेतर में एक बड़ा आउसर प्राप्त हो सकते हैं जिस आउसर को आपको यह समय जो इस रासी के जो भी जात तक बेवसाय सकते हैं धोस्तों और लोगों को यह समय बचार में आई तेजी के कारण उनको यह समय कापी अच्छे लाब के प्राप्ति होंगी जिस कारण से बेवसाय लोग यह समय कापी अच्छे खोषी दिखाए दिया सकते हैं और यासमा आपके इशारी मनकमनाई पूरी होने की परवर्वर संभानें बन रही हैं और दोस्तों नोकरी पेशर लोगों की आयकी यासमे अधरी श्रोथ बनेंगे और यासमें आपको रोजगार के बेहतर अउसर प्राप्त होंगी अगर आप काफी मिसमें से रोजगार की तलास कर रहे थे तो आप लोगों को इन दूदनों के भीतर एक अच्छा उस्वा प्राप्त हो सकते हैं और संतित धन में यसमें व्रिदी होंगी दिन स्कारंस यसमें आप लोगों को कापी अच्छी लाप की प्राप्ति होंगी और लाव पार्टनर य विवादें आपके चल रही थी तो यसमें उन विवादों से आपको मुक्ति मिलेंगी और यसमें उसमें जो भी फिसल आएंगे दोस्तों वह फिसला आपके हक में आ सकती ही और दोस्तों अगर आपका अपने शंतान के बाहरे में किसी बात को लेकर चिंती थे तो आपकी य गदगद हो जाएंगी और चेहत के दिरिश्टी से यह दू दिन का श्री में आपके बहुत ही खास हैं यह से मैं आप लोगों को किसी बात का जिन्दा करने की आउसकता हैं नहीं है